रमजान का महिना चल रहा है और इस दोरान मुस्लिम समुदाई के लिए रमजान से जुड़ी एक खास कबर सामने आई है आपको बता दे 9 अपरेल को रमजान का सद्रवा रोजा रखा जाएगा 29-30 दिनों का रोजा पूरा होने के बाद इद मनाया जाता है 9 अपरेल के दिन शहरी और इफतार का समय बेहद ही खास होने वाला है आपको बता दे रमजान के पूरे महिने में मुस्लिम समुदाई के लोग रोजा रखते हैं और कल का जो रोजा होगा और उसके इफतारी और शहरी का समय बेहद ही खास है 9 अपरेल को सुबह 5.11 मिनट पर शहरी का समय तै किया गया है वहीं पर इफ्तार के लिए शाम 6 बच कर 55 मिनट पर इफ्तार करने का समय तै हुआ है और ये समय बहुत खास है 9 अप्रेल को रमजान का सत्रवा रोजा रखा जाएगा 29 और 30 दिनों के रोजा के बाद इद की सौगात दी जाती है इद का तेवहर पुरे धूंधाम से मनाया जाता है मुसलिम समुदाई के लिए ये परव बेहद ही खास होता है